देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूज चानल वीके न्यूज राश्ट्र के नाम नारे बाजी की पूरे मामले पर किसानों का कहला है कि दो दिन पहले मंडी में सोया बीन की फसल का भाव 5500 रुपे प्रती कुईंटल मिल रहा था लेकिन वैपारियों की तरफ से मनमानी करते हुए भाव कम कर दिया गया जिसके बाद नाराज किसान अपनी फसल लेकर बावस मत्वदेश में हर किसी पर चुनावी बुखार शड़ा हुआ है विधास सभा चुनाओं को लेकर बाजबा कॉंग्रेस सहित अन निदलू की तरफ से अपने अपने प्रत्याशी मैदान में उतार दिये गए हैं जिसके बाद अब प्रत्याशियों की तरफ से मध्दाताओं को लुभाने के लिए नए नए जतन किये जा रहे हैं मत्वदेश की राजगर जिले की सारबपूर विधान सभा से कॉंग्रेस पत्याशी कला मालवी जनसंपर के द्वरान सारबपूर विधान सभा के नैनवाडा गाउपोची जहां दीपावली के तेवहार को लेकर घर की रंगाई पताई की इसके साथ ही एक महिला को देख कॉंगर्स उमीदवार कला मालवी खुद महिलाओं के साथ गोबर से पताई करने में जुड़ गई वहीं दूसी तरफ भारती जनता पार्टी के उमीदवार गौतम टेटवाल चाय के होटल पर पहुँचकर अपने हाथों से कार करताओं और अन्य लोगों को चाय बनाकर पिलाया MP में आगामी चुनाओ के चलते पुलिस प्रशासन एक्शन मोड में दिखाई दे रहा है जिसके चलते पुलिस प्रशासन हर रोज सड़क पर उतर कर कभी वहनों की चेकिंग कर रहा है तो कभी जिले में बढ़ है अप्राधों और अप्राधिनों पर नकेल कसता हुआ नज करते हुए वाहन मालिकों के चालान भी काटे गए इसी दौरान पुलिस कारवाई में एक महिला की तरफ से कारवाई कर रहे पुलिस कंचारी को धमकाते हुए भी देखा गया मद्वदेश में विधानसमा चुनाव को लेकर पुलिस में 100 ग्राम स्मैक के साथ 2 आरोपियों को कर लिया है जिसमें मिहोना थाना पुलिस की तरफ से बड़ी कारवाई करते हुए 10 लाक रुपे कीमत की स्मैक के साथ 2 तसकरों को गरफतार क्या गया है मुकविर की सूचना के आधार पर पुलिस ने कारवाई करते हुए भिंड पुलिस अधिक्षक अतरिक्षक संजी उप पाठक के निर्देशन में आगामी विधान सभाचुनाओ 2023 को देखते हुए सभी राजपत्रित अधिकारी और ठाना प्रभारी के साथ साथ साइबर सेल के मुक्विर तंत्र विक्सित करते हुए अवैत गत्विधियों के खिलाव प्रभावी कारवाई करने के लिए निर् परताल जारी है MPK कट्टी के जेल प्रशासन में उस वक्त हड़कम बच गया जब जिला जेल एमर्जंसी अलाम बजने लगा जिसके बाद जेल प्रशासन ने अलर्ट होते हुए चेकिंग अभियान चलाया जिसमें जेल के अधिकारियों ने जेल में सर्चिंग अभियान च अधिकारी को जब इसकी शिकायत की तो खालच कर दिया गया इसी के साथ उन्होंने बताया कि इस मामले को लेकर वो जल्थ हाई कोड और सुप्रीम कोड में जाएंगे और भारत निर्वाचन आयोक से इसकी शिकायत करेंगे जिनके उपर केस है जो भूमाफिया के साथ है राजनात सिंग जी की मेतिकता पर भी ये सवाल उठता है ति आप किस तरह से ये तमान सारी तुल्मा करते हैं मैं समझता हूँ ये ऐसे गुंडा प्रवर्ती के लेक्ति को ऐसे फरेवी को इंदोर की जंता जवाब देगी और मैं मुक्यमित्री शिराच चोहांगी से भी पूछना चाहूँगा लाडली बहना का तो आप बहुत शूर मचा रहे हैं कि वो लाडली बहन नहीं है पच्छिन बंगाल के अंदर जो रोरों के बिलक बिलक की कह रही है कि मेरे से अत्याचार हुआ जो इंसाफ की गुभार लगा रही है कि मुझे इंसाफ दिया जाए कुक्षी तैसिल थाना में पिलसदिक्षप मनुझ कुमार सिंग के मार्ग दर्शन ने कुक्षी सहीद बाग टांडा डरही के सभी थाना प्रभारियों स्टाप को बलवा ड्रिल दगाईयों से निप्टेने के लिए ट्रेनिंग दी गई आपको बता दें कि आगामी विधान सबा चुनाओ को देखते वे ट्रेनिंग दी गई है जिससे आगामी विधान सबा चुनाओ के चलते कुक्षी सहीद आसपास के पुलिस बल किसी भी स्थिती में निपटने के लिए तैयार है और इसी के साथ आशू गैस टियर लॉंचर पायर करते वे दंगाई उसको कैसे खदेर ना है इसकी जानकारी थाना प्रभारी और स्टाफ को पहले से पता रहे इसके ही साथ सूबेदार नितेश आठोर ने ट्रेनिंग के दौन बताया कि ट्रेनिंग को खशी के डीपी स्कूल के पास बने मैदान में दी गई आगामी विधानसाबा चुनाओ को संपन करवाने की तैयारिया पूरी हो गई है करना चाहते हैं चुनाओ के वरां तो इनको सबक सिखाए जैसके पुलिस उसके तयार रहे है इसके द्रहां में अक्तों के दलवा जिल का अभ्यास करा जा रहा है और इसमें कुक्षी दाग तांड़ा भाही समय सथानों का बल जो है इसमें अभ्यास रित रहा और काफी को बाइल चीन कर भाग है जैसे तीन घायलों को स्वास उपचार के लिए अस्पताल में भरती करा गया और वहीं पुलिस थानड़ा से मिली जानकारी के मताबिक घटना को लेकर टांड़ा पुलिस ने अग्याद तीन आरूपियों के विरत लूट की धाराओं के तहत कीमत 37,64,250 रुपए आखी गई है आपको बता दें कि आरूपी घर के पास बाड़े से अवैद 190 नग गाजे के छोटे बड़े पौधे पुलिस ने जब्त किये जिसकी कीमत 13,22,250 रुपए है पुलिस की तरफ से जब्त कर आरूपी को गरफतार कर लिया गया है वहीं दूस इसी तरफ आरूपी के घर के पीछे बाड़े में पुलिस की चकिंग के दोरान अवैद गाजा बाड़े में सूखनी के लिए रखा गया था तभी बौके पर पहुची पुलिस ने अवैद 440 नग गाजे के छोटे बड़े हरे पौधे जिसकी कीमत 24,22,000 रुपए है जिसे पुलिस ने जब्त कर लिया है और इसी के साथ पुलिस की तरफ से आरूपी को गिरापतार भी कर लिया गया है और इसे करीब जो है 250 कलोग और पेर के जिपांजा है जिसमें पर लगदे लगदे पुलिस के बाद जख पिये गया है गांजे के और इसकी पूरी मात्रा है वो करीब किमत जो है वो 57,000,000 गांजा पिलिस के बाद जख पिया गया है रुकते छोड़े से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद पर मिलेंगे खबरों का सलसला जारी रहेगा